Gandhi Jayanti क्यों मनाया जाता है और कब मनाई जाती है, आइए इसके बारे में फुल डिटेल से जानते हैं और इसके हिस्ट्री को समझते हैं कि why we celebrate Gandhi Jayanti. Mahatma Gandhi ji को कौन नहीं जानता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि गांधी जयंती क्यों मनाया जाता है? यदि नहीं तब आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी जानकारी भरा होने वाला है, क्योंकि आज हम गांधी जयंती और गांधी जी के संबंध में काफ़ी जानकारी प्राप्त करेंगे। गांधी जयंती एक राष्ट्रीय अवकाश होता है, यानी राष्ट्रीय छुट्टी का दिन होता है, जिसे कि 2 अक्टूबर को पूरे देश भर में हर्ष एवं उल्लास के साथ मनाया जाता है। इस दिन को हमारे देश के पिता महात्मा गांधी जी की जन्म दिवस पर उन्हें याद करने के लिए मनाया जाता है। गांधी जी का पूरा नाम था मोहनदास करमचंद गांधी, लेकिन उन्हें ज़्यादातर लोग बापूजी या महात्मा गांधी पुकारा करते थे। गांधी जी के जन्मदिवस को पूरे विश्व में अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि गांधी जी खुद सबसे बड़े अहिंसा के पुजारी थे। वहीं वे शांति और सच्चाई की भी मूर्त थे। इसलिए आज मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों को गांधी जयंती क्यों मनाई जाती है और गांधी जी के संबंध में पूरी जानकारी प्रदान करूं, जिससे आपको भी इस महाव्यक्ति के विषय में जानकारी मिले। अब आइए समझते हैं कि गांधी जयंती क्या है। What is Gandhi Jayanti? देखिए, गांधी जयंती भारत के इतिहास का एक महत्वपूर्ण दिन है, क्योंकि इस दिन को मोहनदास करमचंद गांधी के जन्मदा जन्मदिन नाम से जाना जाता है। हम न केवल इस दिन को भारत में मनाते हैं, बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अहिंसा दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि महात्मा गांधी अहिंसा के महान प्रचारक थे। इस दिन पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर गुजरात में हुआ था। वे व्यक्तिगत मोर्चे के साथ साथ राजनीतिक प्रभाव में भी एक महान व्यक्ति थे। महात्मा गांधी को भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के एक प्रमुख व्यक्ति थे। वह भारतीयों के लिए प्रेरणा के स्रोत थे। न केवल भारत में बल्कि पूरे विश्व में महात्मा गांधी के विचारों का एक बहुत सम्मान और सम्मान किया जाता है। इसलिए गांधी जी की एक सौ इक्यावनवीं वर्षगांठ को ध्यान में रखते हुए दुनिया भर में उत्साह का माहौल है। अब आइए थोड़ा जान लेते हैं महात्मा गांधी के बारे में कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर गुजरात में हुआ था। आपका पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी है। मोहनदास का विवाह तेरह वर्ष की आयु में कस्तूरबा से हुआ था। गांधी कानून का अध्ययन करने के लिए इंग्लैंड गए। चार साल के बाद वो अपनी पढ़ाई पूरी करके भारत लौटी और कुछ दिनों तक यहाँ अभ्यास किया, लेकिन कोई सफलता नहीं मिली।
इस बीच उन्हें दक्षिण अफ्रीका की यात्रा करने का अवसर मिला। उन्हें दक्षिण अफ्रीका में नस्लीय भेदभाव का भी सामना करना पड़ा। दक्षिण अफ्रीका में जब वह प्रथम श्रेणी के ट्रेन में यात्रा कर रहे थे तो मोहनदास गांधी को एक अंग्रेज़ ने समा, सामान के साथ बॉक्स से बाहर निकाल दिया। इस प्रकार उन्हें दक्षिण अफ्रीका में रह रहे भारतीयों के साथ अमानवीय व्यवहार और भेदभाव के खिलाफ भारतीय कांग्रेस का गठन किया। यह दक्षिण अफ्रीका में भारतीयों के अधिकारों के लिए संघर्ष के दौरान था कि गांधी ने आत्मशुद्धता और सत्याग्रह के सिद्धांतों का भी इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, जो अहिंसा के उनके व्यापक दृष्टिकोण का हिस्सा थे। उन्हें दक्षिण अफ्रीका में भारतीय श्रमिकों, खनन मजदूरों और खेतिहर मजदूरों को एकजुट किया और अंग्रेजी शासन के अन्य अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाई। 21 साल दक्षिण अफ्रीका में रहने के बाद गांधी 1915 में भारत लौट आए। गांधी ने भारत की आज़ादी की लड़ाई में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। भारत लौटने के बाद गांधी ने देश की स्वतंत्रता के लिए कई आंदोलनों का नेतृत्व किया। वह एक कुशल राजनीतिज्ञ थे जिन्होंने अंग्रेजी राज्य से भारत की मुक्ति के लिए लड़ाई लड़ी और गरीब भारतीयों के अधिकारियों के लिए आवाज़ उठाई। वह देश भर में घूमते रहे और लोगों को अपनी देशभक्ति के बारे में जागरूक किया। पूरे दुनिया खुद को अहिंसा के पुजारी के रूप में याद करती है। यही सब कारण है कि Mahatma Gandhi को याद करने के लिए उसके जन्मदिन पर गांधी जयंती के नाम से लोग मनाते हैं, उत्साह करते हैं और खुशियाँ मनाते हैं। महात्मा गांधी जी बहुत बड़े आलिम थे, बहुत बड़े जानकारी थे, बहुत बड़े ज्ञानी थे और उन्होंने आज़ादी पर बहुत बड़ा उनसे भूमिका निभाई। लोगों को एकजुट करने में, लोगों को बराबर हक दिलाने में महात्मा गांधी जी का बहुत बड़ा योगदान रहा है। इसीलिए सब कोई महात्मा गांधी को याद करने के लिए उसके जन्मदिन पर 2 अक्टूबर को प्रतिवर्ष जो है कि उत्साह के साथ में ये त्यौहार मनाते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, हमारे वीडियो को लाइक करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।